Hello friends, welcome to Priya's lovely kitchen. आज हम बनाएंगे Pressure Cooker में Chicken Curry. इसे बनाना बहुत ही आसान है और जल्दी से बन जाती है, उतनी ही खाने के लिए टेस्टी बनती है। तो ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, I hope आपको पसंद आएगी। तो चलिए देखते हैं Chicken Curry बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। इधर मैंने 450 ग्राम chicken breast लिए है, आप मिक्स चिकन भी ले सकते हैं। इसे हमें मैरिनेट करना है। तो मैरिनेशन के लिए इसमें मैं डालूंगी एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट, तीन बड़े चम्मच यानी कि वन फोर्थ कप दही, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच garam masala और इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। अब मैं इसमें डालूंगी आधा चम्मच नमक और एक चम्मच तेल। इन्हें मिक्स करेंगे। मिक्स होने के बाद इस बाउल को ढक के 30 मिनट के लिए साइड में रखेंगे। 30 मिनट में chicken marinate हो जाएगा। आप चाहे तो 2-3 घंटे भी रख सकते हैं। Chicken marinate होके तैयार है। अब हम देखेंगे करी के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। इधर मैंने दो medium size के प्याज इसे एकदम बारीक कट करके लिया है। आप देख सकते हैं मैंने कितना बारीक कट किया है। एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट। मैरिनेशन करते समय भी हमने थोड़ी अदरक लहसुन की पेस्ट डाली है। आधा चम्मच जीरा, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, दो छोटे चम्मच chicken masala. इधर मैं एवरेस्ट का chicken masala यूज़ कर रही हूँ, आप कौन से भी ब्रांड का ले सकते हो, नहीं है तो आप garam masala भी यूज़ कर सकते हैं। टेस्ट के लिए नमक, नमक हमें थोड़ा ही चाहिए क्योंकि हमने मैरिनेट करते समय भी नमक डाला है। कटा हुआ हरा धनिया और दो बड़े चम्मच तेल। इसमें हम टमाटो का यूज़ बिल्कुल ही नहीं करेंगे। अब आपको पसंद है तो एक टमाटो कट करके डाल सकते हैं। गैस के ऊपर मैंने Pressure Cooker गरम करने के लिए रखा है। इसमें डालेंगे एक दो बड़े चम्मच तेल। तेल को गरम होने दीजिए। तेल गरम हुआ है, ज़ीरा डालेंगे। जीरा चटकने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज और प्याज को अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। ध्यान रखें गैस की फ्लेम मीडियम ही होनी चाहिए। लो फ्लेम पे करोगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा, हाई फ्लेम पे करोगे तो प्याज जल जाएगा।
तो आप देख सकते हैं मीडियम फ्लेम पे मैंने फ्राई किया है। प्याज अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन की पेस्ट और कुछ सेकंड्स के लिए इसे भूनेंगे। कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे थोड़ा। भूनते समय हरा धनिया डालने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो ये सारी चीज़ें भून के तैयार है। अब मैं इसमें डालूँगी मैरिनेट किया हुआ चिकन। ध्यान रखें इसी टाइम भी गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है और मीडियम फ्लेम पे ही चिकन को छः सात मिनट फ्राई करना है। फ्राई करते समय इसे कंटिन्यूसली चलाते रहिए। इसे मैं मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई कर रही हूँ। जब तक ये चिकन पानी नहीं छोड़ता है तब तक हमें इसे फ्राई करते रहना है। तो चिकन ने पानी छोड़ना स्टार्ट किया है और मैं इसे एक मिनट फ्राई करूँगी। चिकन अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे बाकी सारे मसाले। धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, chicken masala, थोड़ा टेस्ट के लिए नमक और इसे मिक्स करते हुए एक दो मिनट मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। मसाला अच्छी तरह से पक के तैयार है। अब मैं इसमें डालूँगी आधा कप गर्म पानी। ध्यान रखें हमें इसमें गर्म पानी ही डालना है, ठंडा पानी बिल्कुल ही मत डालिए। मिक्स करेंगे और मैं इसमें थोड़ा पानी डालूँगी। Pressure Cooker का ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे ही इसकी चार सीटी आने तक कुक करेंगे। तो Pressure Cooker की चार सीटी निकाली है। Pressure Cooker अच्छी तरह से ठंडा भी हुआ है। ढक्कन निकालेंगे। बहुत ही अच्छा है, टेस्टी चिकन बनके तैयार है। चार सीटी में चिकन अच्छी तरह से पकता है। गार्निशिंग के लिए थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इस गर्मा गर्म Chicken Curry को आप रोटी के साथ, नान के साथ, नहीं तो राइस के साथ भी खा सकते हो। तो आप ज़रूर इसी तरह से झटपट Pressure Cooker में Chicken Curry बनाइए, खाइए और आपके अनुभव शेयर कीजिए। अगर मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो एक बड़ा सा LIKE कीजिए। तो चलिए फिर हम मिलते हैं ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, have a nice day.